श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। महाराष्ट्र राज्य के यवतमाल जिले के वाणी में गुरुजी pandit_pradeep ji के द्वारा श्री काशी से महापुराण कथा शुरू हो गई है और आज 31 जनवरी 2024 पाँचवें दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। ये सात दिवसीय शिव महापुराण कथा है जो कि 27 जनवरी से 2 फरवरी 2024 तक चलने वाली है। ये कथा आस्था चैनल यूट्यूब के माध्यम से देखी जा सकती है। आज की कथा में गुरुजी ने जीवन के कष्टों को दूर करने के लिए एक विशेष प्रयोग की जानकारी दिए हैं, जिसे आप कल मतलब 1 फरवरी गुरुवार से ही करना शुरू कर सकते हैं। उपाय नया और सरल है, जिसे आपको अपने घर के नज़दीक शिवालय में जाकर करना है। साथ ही एक विशेष पुष्प का वर्णन करते हुए गुरुजी ने बताया, विशेष पुष्प को विशेष तिथि में कौन-कौन से तिथि में शिवलिंग पे अर्पित कर देने से बच्चों का यदि एग्ज़ाम दे रहे हैं, यदि किसी नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, सफलता चाहते हैं तो उसमें सफलता निश्चितता है प्राप्त होती है। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज 31 जनवरी श्री काशी शिव महापुराण कथा में गुरुजी ने कुल 18 उपाय पत्र उपयोगी सहित जानकारियाँ दिए हैं। सभी की जानकारियाँ आपको इसी छोटे से वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। कोई कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुनी हो तो पूरी कथा का रास्ता तो आपको इस छोटे से वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। प्रेम में दो चीज़ें बहुत प्रबल होती है। पहला, प्रेम में रात की नींद चली जाती है और नींद में भी प्रेम जिसे करते हैं वो हमें नज़र आता हो है। दूसरा, प्रेम अगर हमें कोई कितना ही समझाए तो वो हमें विलन की तरह ही नज़र आता है। और जितना प्रेम दुनिया के लोगों का मनुष्य से होता है उतना प्रेम भोलेनाथ के प्रति भी होनी चाहिए कि रात की नींद भी उड़ जाए महादेव के लिए, और महादेव के प्रति कोई कुछ बोले तो वो विलन नज़र आना चाहिए। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। कोई फूल जो किसी काम का नहीं वो भोलेनाथ को चढ़ा दो। कनेर का पुष्प या धतूरे का पुष्प या आंकड़े का पुष्प वो भी भोलेनाथ को प्रिय है और भोलेनाथ को यदि आप अर्पित कर देते हैं तो भोलेनाथ प्रसन्न हो जाते हैं। जल जो सभी के पास है जिसे आप शिवलिंग के पास में चढ़ाओ तो भोलेनाथ उस पर भी प्रसन्न हो जाते हैं। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, ऐसे पत्र भी आते हैं जिनको पढ़े या नहीं पढ़े समझ नहीं आता। एक पत्र आया जिसमें लिखा था, मैं पत्र, मैं पंद्रह तारीख से नए मकान में पहुंची और जिसे, और जिसे पहुंची हूँ मेरी पड़ोसन ने मुझे दुखी कर रखा है, मैं मेरी पड़ोसन का क्या करूँ। तो इस पर गुरुजी ने कहा, आप उन्हें प्रेम से बात करो, एक न एक दिन उनके दिल में तुम्हारे लिए भी प्रेम जगेगा। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, हम माताओं, बहनों, नारियों को हम जीजी कहते हैं, इसलिए हम इतने, इसलिए इन, इनके पाँव स्पर्श नहीं कर सकते। बुजुर्ग हैं तो वो माँ है, तो उनसे कैसे पाँव स्पर्श करवा सकते हैं। इसलिए आप लोगों से निवेदन है, हमारे चरण को स्पर्श ना करें। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी को। पाँव के अंगूठे में जब जल लगता है और जैसे ही साधु संन्यासी या गुरु ने जो तप किया है, प्रतिष्ठान किया है, उसका फल उस चरण को धोने वाले को चला जाता है। इसलिए आपको अपने सास ससुर या माता पिता के चरण स्पर्श करना चाहिए। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की। गुरु जी ने कहा, वो कौन सा पुष्प होता है जिस व्यक्ति ने उस पुष्प को लेकर आया, पुष्प को लेकर आया, जिस व्यक्ति ने वो पुष्प लाया और जिसने और जिसने वो पुष्प चढ़ाया, वो उसके परिवार में इतना बल उत्पन्न हो जाता है, मतलब वो टूट टूटता नहीं है, डिप्रेशन में नहीं जाता है, कमज़ोर नहीं हो सकता है और वो बचपन से भी भिड़ सकता है। वो पुष्प है, होता है पारिजात का पुष्प। अगर आप सोमवार की अष्टमी या सोमवार के दिन या प्रदोष के दिन या शिवरात्रि के दिन इस विशेष तिथियों में वो पारिजात के पुष्प को शिवलिंग पे अर्पित किया जाता है तो जो बच्चे नौकरी में हार रहे हो, एग्ज़ाम में एक दो नंबर से रह जाते हो, घर हार रहे हो, व्यापार में हार रहे हो, उन्हें बल प्रदान करता है ये पारिजात का पुष्प और उन्हें सफलता प्राप्त होती है। तो आप यदि नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे हो या व्यापार आपका नीचे जा रहा हो तो आप एक पारिजात का पुष्प इन विशेष तिथियों पे सोमवार की अष्टमी हो या शिवजी या शिवरात्रि हो या प्रदोष हो या सोमवार का दिन हो, आपको शिवलिंग पर अपनी कामना करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए उस पारिजात का पुष्प को शिवलिंग पर अर्पित कर दें, सफलता प्राप्त होगी, निश्चितता है। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। गुरुजी ने विशेष उपाय की जानकारी देते हुए कहा, हमने आपको पिछली कथा में भी बताया था, अगर जीवन में बहुत बड़ी विपत्ति आ गई हो, परेशानी आ गई हो, तो आपको भोलेनाथ के शिवलिंग पर गोल जलाधारी का जो भाग होता है, मतलब माता पार्वती के जो हस्त कमल होते हैं, वो हस्त कमल को स्पर्श करते हुए धीरे धीरे दबाना चाहिए। कम से कम पाँच से सात बार आपको उस गोल कटी भाग को अपने दोनों हाथों से स्पर्श करना चाहिए, दोनों हाथों से आपको दबाना चाहिए। अपने मन की बात या जो परेशानी हो वो आप बोल सकते हो, बाबा से बोल देना चाहिए, बाबा ज़रूर सुनते हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर।
तीन जगह आपको अपना माथा ज़रूर टेकना चाहिए। पहला एक शंकर भगवान के दरवाजे में माथा टेकना चाहिए, दूसरा गुरुद्वारे या गुरु के दरवाजे पर माथा टेकना चाहिए और तीसरा किसी तीर्थ में जाकर या शिव महापुराण में जाकर जहाँ पर सभी तीर्थ विराजमान होते हैं वहाँ पर आपका अपना माथा ज़रूर टेकना चाहिए। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। जब अपना मन दुखी हो और कुछ सम, समझ ना आए, वो किसी सदगुरु की शरण में पहुंचकर आपको शिव पुराण का कोई उपाय पूछ लेना चाहिए। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। कभी आपको योग लग जाए कि शिवालय में आप अकेले हैं और आपके पास कुछ नहीं है, अगर जल और बेलपत्र और तो कोई बात नहीं, गाड़ी से जाइए हो एकांत एक कहीं जा रहे हो तो एकांत में एकांतेश्वर महादेव देखने को मिल रहे हैं। ना नंदी है, ना पार्वती जी हैं, ना गणेश जी हैं, ना कार्तिक जी हैं, तो आपको एकांतेश्वर महादेव के दर्शन ज़रूर करने चाहिए। और एक दो मिनट एकांतेश्वर महादेव के पास बैठकर दिल से कह देना चाहिए, बाबा बहुत दुखी हूँ, पर महाकाल बाबा ये मन दिल बुद्धि ये सब आपको सौंप दिया है और मेरी ज़िंदगी के निर्णय मेरे महाकाल राज आपको लेना है। मैं जानती हूँ आप मुझे गिरते हुए नहीं देख सकते हो। इस प्रकार निवेदन करने से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जप कर कीजिए। अगर आपको एकांतेश्वर महादेव मिल रहे हैं तो वहाँ पर जाकर इस प्रकार से कर सकते हैं और अगर नहीं मिल रहे हैं तो आपके नज़दीक में जो शिवालय है उसमें जिस समय कोई ना हो उस समय भी आप इस प्रकार से निवेदन कर सकते हैं। ये ये विशेष उपाय कभी भी किसी भी दिन कर सकते हैं, कल के दिन भी कर सकते हैं, किसी दिन कर सकते हैं। मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के उपायों से जुड़ी आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स के ज़रिए पूछ सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल बटन दबा देना ताकि मेरे ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँच सके।